नमस्कार, स्वागत है आपका JJN News में और मैं हूं आपके साथ हमीरा मलिक। पहले एलईडी घोटाले और अब स्टिंग मामले में भी शिक्षा विभाग पौड़ी के तत्कालीन सीईओ मंदन सिंह रावत, डीईओ हरेराम यादव और पतल सहायक दिनेश गरोला पर गिरफ्तारी की तलवार लटक गई है। ये एक स्टिंग में नियुक्ति के लिए पैसे लेते हुए पकड़े गए हैं। इन पर भ्रष्टाचार निवारण अधिनियम की धाराओं में मुकदमा दर्ज और आदेश शासन स्तर से हो गए हैं। इस संबंध में थाना पौड़ी में प्राथमिकी दर्ज कराई गई थी। बाद में फॉरेंसिक जांच में भी वीडियो के सच होने की पुष्टि हो गई थी, जिसके बाद एसएसपी पौड़ी ने ये मामला एडीजे लॉ एंड ऑर्डर को आगे की कार्यवाही के लिए प्रेषित किया, जिसके बाद एडीजे लॉ एंड ऑर्डर ने सचिव गृह को मामला ट्रांसफर कर दिया। सचिव गृह ने तीनों पर मुकदमा कायम करने के लिए सचिव माध्यमिक शिक्षा से अनुमति के लिए पत्र भेजा, जिस पर लंबे समय तक सचिव माध्यमिक शिक्षा स्तर से अनुमति नहीं दी गई। इसी बीच हाईकोर्ट ने इस मामले में जनहित याचिका भी दाखिल की, जिसमें कोर्ट ने लगातार निर्देश के बावजूद सचिव माध्यमिक शिक्षा ने भ्रष्टाचार के तीनों आरोपियों पर मुकदमा दर्ज करने की अनुमति नहीं दी, जिसके बाद जनहित याचिका में सुनवाई करते हुए चीफ जस्टिस विपिन संघी और जस्टिस RC Khulbe की डबल बेंच ने उत्तराखंड के मुख्य सचिव को खुद मामले को देखा और भ्रष्टाचार के आरोपियों पर भ्रष्टाचार निवारण अधिनियम के तहत कार्रवाई करने के साथ ही अनुमति देने और देर करने वाले अधिकारियों के खिलाफ कार्रवाई करने के बड़े आदेश जारी किए। तो वहीं शिक्षा विभाग पौड़ी के एलईडी घोटाले और गवर्नमेंट स्कूल में नियुक्ति के नाम पर पैसे के लेने देने के आरोपी तत्कालीन मुख्य शिक्षा अधिकारी मंदन सिंह रावत समेत और लोगों को पुलिस द्वारा जल्द गिरफ्तार किया जा सकता है। तो फिलहाल की इस रिपोर्ट में बस इतना ही। बाकी की तमाम खबरों के लिए आप बने रहें JJN News के साथ। धन्यवाद।